जितने भी ग्रह हैं चाहे राहू हो केतू हो मंगल हो शनी हो बुद्ध हो गौम हो सूरी हो ये सारे जो ग्रह हैं ये शंकर भगवानों के शिवलिंग के पास में विराजमाई शिवलिंग के पास मगिरा जाए कभी मुका मिल जाए विवाः शादी में देरी हो रही हो या कोई नया कारे चलू कर रहे हो उसमें देरी हो रही हो या कोई सर्विस के लिए नुकरी के लिए जा रहे हो और वो कारे नहीं हो रहा हो तो एक धतूरा केवल एक धातूरा उस धातूरे को फोड़कर उसकी अंदर का फल निकालकर उस फल को शिवलिन पर चड़ाकर एक लोटा जल शंकर भगवान को समर्पित करकर दिन होना चाहिए मंगलवाल कॉनसा दिन होना चाहिए जम के बुलो जरा मंगलवाल समर्पित करो उसके बाद में आप विवाह के लिए अगर समर्पित करें हैं तो विवाह में देरी नहीं होगी वेवसायो और वेपार के लिए या नोकरी के लिए समर्पित करें हैं तो उसमें देरी नहीं हो एक पत्र में आया है सुनिए बड़ा सुन्दर संवाद है कभी जीवन में आपको लग रहा हो कि मैंने दो तीन वेपार करके देख लिए और गाटे गाटा हो रहा है इसमें मुझे तरक्की नहीं मिल रही है इसमें मुझे उन्नती नहीं मिल रही है या करजा बढ़ रहा है घट नहीं रहा है तब बहुत करजा बढ़ रहा तब एक प्रयोक जरूर करिये ला तब बन सके परदोश के दिन एक धतूरा भगवान शंकर के शिवलिंग के उपर दीजे जब तुम्हें लगे कि मैंने दो-तिन वेपार बदल कर देख लिए चल नहीं रहे या करजा बढ़ रहा है घट नहीं रहा तब एक धतूरा भगवान शंकर के उपर रख दीजिए धतूरा रखने का एक नियम होता है धतूरे की जो डंडी होती है देखिए छोटी सी डंडी होती धतूरे में वो डंडी धतुरे की आप जहां बेठे हो उससे विपरित होना चाहिए धतुरे की डंडी आप इधर बेठे हो तो धतुरे की डंडी उधर हो अपने को लग रहा है कि वेपार मेंने बदल लिया दो वार चार वार छे वार वेपार बदल के देख लिया और करजा बढ़ रहा है पर वेपार भी नहीं चल रहा फिक्टी डाली वो भी चल बंद हो गई दुकान डाली वो भी बंद हो गई कुछ काम करा वो भी बंद हो गया जहाँ सम्मंद के लिए जाते हैं सम्मंद नहीं होता है बेटा बेटी बड़े हो गए उनका कहीं जम नहीं रहा बहुत प्रयास करके देख लिया पर दो नहीं रहा तो प्रदोश के दिन धतूरे को रखिए पर डंडी विप्रित दिशा की ओर हो और एक लोटा जल धीरे धीरे उसी धतूरे के उपर आप चड़ाना प्रारण कर दीजिए जो शिवलिंग के उपर रख़ा हो माहराज हाट के ईश्वर महादیौ का नाम लेकर कोण से महादیौ जम के मुलब दिरा हाट के ईश्वर महादियौ का नाम लेकर जो जल समर्पित करा जाता है और उस जल को समर्पित करने के बाद उसी धतूरे को वापिस घर में लिया जाता है वापिस लिया उसके बाद तुम जिस कारे में हाटा लोगे और जो कारे करना चाहोगे उसमें सफलता मिनना चलू हो जाएगी और करजा भी दीरे दीरे जूकना प्रागम हो जाएगा अब अब जिन्द्टियां संपदा की कमी होती है वैवहू की कमी होती है दन की कमी होती है उसके लिए सुमवार के दिन भगवान संकर को अगर जल चणाया जाता है तो हमारे घर में शीतल्पा का अनुभव होता है एक बहुत सुन्दर बात है अपनी जिन्दगी में इसको जरूर उतार कर रखना कि शंकर के मंदिर में जाकर आप जल चड़ा रहे हैं शंकर के मंदर में जाकर आप दूद चड़ा रहे हैं शंकर के मंदर में जाकर आप पूजा कर रहे हैं और शंकर जी आपकी नहीं सुन रहे हैं तो जरूर अपनी सेवा में कमी होगी शिव देने में कमी नहीं रखता कमी अपनी सेवा में हो कई कई लोग कहते हैं हम संकर जी के अराधना करते हैं हम पूजन करते हैं मैं तो इत्ते साल से बिलपत्र चड़ा दी मैं तो इत्ते साल से जल जल चड़ा रही हूं मैं इतने समय से भगवान के सुला सुंबार कर रही हूं मैं इतने समय से संकट सुंबार के वृत कर रही हूं दस दिशाओं को भगवान शंकर ने बाटा और शंकर भगवान ने दस दिशाओं को बाटा तो दस दिशाओं का आधिपत्य बनाया है कि कौन सी दिशा में कौन सा देवता इसका आधिपत्य रखेगा कौन से देवता यहां पर निवास करेंगे किसका आधिपत्य इस दिशा म सामने, भगवान श्रिब के सामने खड़ी है, चारों दिशा। दीरे-दीरे करते इशान रवायब्य यह भी आकर खड़ी होगा। दसों दिशा श्रिब के सामने थी, दसों दिशा, सारी की सारी दिशाएं सामने आकर जब खड़ी हुई केवल एक दिशा एसी थी दक्षिन जो भगवान शंकर का इस्मन कर रही थी भगवान शंकर के स्वरूप का अनमोदन कर रही केवल दक्षिन दिशा कई लोगों के मन में प्रिश्ण है जीवन से होगा साय और जितने लोग टीवी पर सुन रहे हैं मोबाईल पर सुन रहे हैं कथा को यूटूब फेस्बुक पर आपके भी मन में ये प्रिश्ण आया होगा कभी जिंदगी में तो आया होगा कि संकर जी की जलाधारी उत्तर में क्यों होती है कभी तो जीवन में प्रिश्ण आया होगा आपके भी कि सब संकर जी के मंदिर में संकर जी की जलाधारी उत्तर की क्यों होती है किस लिए रही है माराजी केवल एक दिशा इसी है दक्षिन जो दिशा भगवान संकर का गुणगान कर रही है सारी दिशाएं आपस में चर्चा कर रही थी दक्षिन दिशा शिव की अराधना कर रही है वहीं पर उत्तर जो दिशा थी वो खड़ी होकर दक्षिन दिशा की और हसने लगए सारी दिशाएं होता है जब दस फ्रेंड दस सहेलियां सरल भाषा में समझी है इसको दस फ्रेंड दस सहेलियां एक जगहा पर इखट्पी हुई और एक सहेलि अकेली वेट कर माला जपे नाम जपे या हैंड सेक मुबाईल चलाए या फोन पर लगी रहे या बात करे तो जितनी जो सहेलियां होंगी ना फिटोली तो करेंगी ना दक्षिन दिशा को देखकर उत्तर दिशा फिटोनियां करने लगी हसने लगी भगवान शिव की अराधना में दक्षिन लगी रुई थी पूरव और पश्षिम ये दो दिशा ऐसी थी जिनको बहुत अभीमान था बहुत अभीमान था इनोंने तो पहली सोच लिया था कि सर्वदेव हमारे आधीन पूरव और पश्षिम के आधीन सर्वदेव तो जब सर्वदेव मेरे आधीन है हमारे आधीन है तो हम क्यों जप पल्भाव में बेठे वी रहोना मधसुमध ठिटोली करो तो भी चल जा पर उत्तर ठिटोली करो और उत्तर दिशा ने जैसे इंट ठिटोली करी शब्दों के बान कहना दक्षिन को चालू करे इतने में भगवान शंकर जो मध्य थे सामने जिस शिव की आराधना दक्षिन दि जिसके स्वामी है यमराज जब उक करी दक्षिन दिशा ने एक बार हाद जोड़कर कहा उत्तर है शांत रहिए अगर मैं शिव अराधना कर रही हूं तो क्या दिक्कत है उत्तर ने फिर कोई शब्द कहा इतने में जिस शंकर की अराधना दक्षिन दिशा कर रही थी शिव को क्रोध आ गया और किसी की तफसाधना में भजन में कीरतन में अगर आप अर्चन उत्पन करते हो तो जब तब कर रहा है उसको कष्ट नहीं होगा जिसका भजन कर रहा जा रहा है जिसका नाम जपा जा रहा है तश्ट उसको होगा दक्षिन ने तो केवल एक वार मना कर दिया कि मत बोल मत कर पर उत्तर नहीं मानी तब दक्षिन उसी समय पर मोन हो गई आराधन में डूब गई शंकर भगवान जैसे ही एक लिंग रूप में प्रगठ हुए भगवान का तेज पुंज इतना प्रबल था कि सामने उत्तर दिशा घातित होने लगई चमा मांगी उसने दक्षिन दिशा से क्रपा करो तब दक्षिन ने जल का पातर लेकर शंकर के शिवलिंग पर चड़ाया वो जल उत्तर की और गया तब उत्तरा की ज्वलनता समाप्त हुआ मता दक्षिन दिशा ने बर मांग लिया शंकर जी से भोले ना आपने मेरी आज कामना पूर्ण करी मेरी सक्षी को बचा दिया क्रपा करिए शंकर भगवान ने कहा सुनो दक्षिन दिशा तुमारा पती यमराज तुमारे सात मेरे ताहे तुम दक्षिन दिशा की मालकिन हो और यमराज तुमारे स्वामी है पूरा पश्शिम उत्तर ये तीन दिशा में जो शंकर की अराद न करेगा शंकर कभी उसकी कामना पून नहीं करेगा जो दक्षिन दिशा में बेट कर शिव का जलाधारी उत्तर की हो और दक्षिन दिशा में बेट कर यदि एक लोटा पानी भी चड़ा देगा शंकर उसकी कामना पून कर देगा आग धिक्कतियां अडी-पडी एक है कि संकर जी के मंदिर में भी पंडी जी पूजन कराने बेट तो पूरव का मूँ करो पश्चिम का मूँ करो पर दक्षिन में नहीं करो पर शिव महापुरान करते ये गरग सहिता, लिंग पुरान, इस्कंद पुरान करती है कि शंकर की अनाधना आप तीन दिशा में कहीं पर भी बेटकर करोगे सिर्षिकार नहीं करता पर दक्षिन की और बेटकर एक लोटा पानी भी चड़ाया है शंकर सिखार कर लेता शंकर उसको पा लेता अब दिक्कत यह है कि कई लोग करते हम तो पूजन करते बगवान पानी सुनता तो दिशा देख लेए पहले कौंची बेटी थी इतने दिनों से किस दिशा में मूह रखकर पानी चड़ाया बोगता हमको पहले संकर जी ने नहीं सुना अगर शिव जी ने नहीं सुना आपका तो क्यों नहीं सुना कारण क्या है वो तो जानो पेले कि क्या कारण है पानी चड़ा रहे हो मंदिर में बहुत भीड़े इधर खड़ी हो गए उदर खड़ी हो गए इधर खड़े हो गए इधर खड़े हो गए तो जो शास्त्र में दिशार कही गई है जास्त्र में जो वर्णन किया गया है कि उत्तर की और भगवान का अगर जल जा रहा है तो धक्षिन की और बेट कर एक लोटा पानी भी चड़ाया है शंकर उसे स्विकार कर लिया शंकर में सिपार भगवान उसको सिपार कर लिया महाराज आराधना करी दक्षिन फिर अराधना करी एक वर्तों मांगी लिया है और ये वर्त सब के लिए मांगा है कोई अकेले के लिए नहीं मांगा दक्षिन देवी नहीं दक्षिन दिशा ने जो मांगा वो सब के लिए मांगा किसी अकेले तो दक्षण फिर तप कर रही है, दक्षण दिशा फिर आराधना प्रारम करी, भगवान शिव का नुमोधन इस्मरन किया, भगवान रस्तत्व को ग्रण करने का बाव प्रगट किया, अब जो दक्षण ने तप किया, आज गोरी शंकर का तब, माता पार्वती और शिर का तब, फिर मांगा, बाबा परसंदो कर लिए, भेद अच्षण, तुमने फिर तक कर लिया, फिर साधना कर लिए, पर वो एक वरोड चाहिए, बोलो क्या वर दिया, क्या वर दिया आजा, दक्षण कहती है, जिस समय पर, समशान में आप निवास करते हैं, जिस मुर्दे को लोग लेकर आएंगे, उसका चरण, दक्षण दिशा की और होगा, समशान में प्रवेश करने से पहले, वो मुर्दा भले मर चुका होगा, पर महराज, उसकी कपाल किरिया के पहले प्राण जाते नहीं, जब तक मुर्दे के कपाल किरिया नहीं हो, तब तक उसके प्राण लेकर उपर नहीं जाया जाता, तो निवेदन है, समशान में प्रवेश के पाँच कदम पहले से, जो भी मुर्दे को लेकर समशान में आए, जितने लोग समशान में प्रवेश करें, मुर्दे के साथ में, उन सभी को काशी की परिक्रमाता फल मिल जाए, देखिए महराज, ये दुनिया में कोई नहीं मंग सकता, जो दक्षिन दिशा मंग रहे हैं, भूतों ना भविश्यते, जो दक्षिन दिशा भगवान से मंग रहे हैं, वो कोई नहीं मंग सकता, फल दीजिए, जितने लोग मुर्दे को लेकर दक्षिन दिशा की और, अगर मुर्दे के चरण है, मालोग कोई भूल से सिर कर लिया, तो उसको ये पुर्णे नहीं मिल सकता, पर मुर्दे के अगर दक्षिन दिशा की और हैं, कंधे पर जितने लोग लेकर आ रहे हैं, जितने लोग साथ चल रहे हैं, उसका पुन्य, शम्षान की देहली पर पाउँ रखने से पाच कदम से लेकर, शम्षान प्रवेश तक काशी की परिक्रमा का फल उनके भाग्य में लिख दिया जा जाओ वही हो, सुख हो, यहां को काशी काशी 5 वर कहने पर पुन्य ताहिद, रख दिशाम ने दुनिया का सुख आपको लाकर दे दिया हैं, दुनिया का आनन्द लाकर दे लुए..